चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाएं सबसे पहले वीडियोस देखने के लिए। दोस्तों, अगर आपने अभी अभी स्टॉक मार्केट में अभी एंट्री की है तो काफ़ी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनके बारे में हमें पता नहीं होता और हम उन चीज़ों से पैनिक होते हैं। तो यहाँ पे एक भाई का मैंने कमेंट देखा था और वहाँ पे जो उस भाई ने पूछा था कि भाई मैंने एक ऐसे ऐसे स्टॉक बेचा था लेकिन उसकी पूरी पेमेंट नहीं आई है और उसने कुछ उसकी जो अमाउंट थी वो भी बताई थी। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर हम कोई स्टॉक बेचते हैं तो उसके पीछे क्या कंडीशन होती है, किस प्रकार से हमारे जो स्टॉक बेचा हुआ है उसकी पेमेंट हमारे पास किस प्रकार से आती है और उसके अंदर काफ़ी सारे जो चार्जेस होते हैं उनके बारे में मैं आपसे कुछ बातें करने वाला हूँ। आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनुप कुमार, आप देख रहे हैं ट्रेडिंग। सो गाइस, video शुरू करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे मैं आपको कुछ प्रूफ दिखाऊंगा और यहाँ पे अपस्टॉक के अंदर ही आपको वो सारी चीज़ें मिल जाती हैं जिनकी आपको तलाश होती है। तो यहाँ पे मान लो कि आपने कोई भी स्टॉक ले लिया और किस तरह से आपके पास पेमेंट आएगी। जब आप स्टॉक लेते हो तो हमारे अकाउंट से जो पेमेंट होती है वो तभी जब हम ऑर्डर लगाते हैं तभी वो कट हो जाती है और जब कंप्लीट होता है तो उसके बाद हमारे जो पोर्टफोलियो में वो शेयर जो होता है वो दिखाता है। तो उसके बाद जब हम उसे सेल करते हैं तो किस प्रकार होता है, यहाँ पे मैं आपको ले चलता हूँ फंड के अंदर। ठीक है, यहाँ पे आप फंड के अंदर आ चुके हो और आपने मान लो कि कोई स्टॉक है अभी बेचा है और उसकी जो डिटेल है हमें देखनी है। तो यहाँ पे आप ऊपर की साइड देख सकते हो इम्पोर्टेंट मैसेज, यहाँ पे आपको मैसेज के अंदर, इस मैसेज के अंदर आपको सारी डिटेल मिलने वाली है फंड से रिलेटेड। तो यहाँ पे आपको लर्न मोर पे क्लिक करना है। यहाँ पे आ चुके हैं, यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करोगे, यहाँ पे आ चुके हैं डीमेट होल्डिंग सेल डेटा। यहाँ पे सेलिंग का डेटा यहाँ पे दिखाया हुआ है। यहाँ पे तो आपको वो सारी डिटेल मिलेगी, चाहे आप इंट्राडे करो या फिर डिलीवरी में या फिर स्विंग ट्रेडिंग जो भी करते हो, यहाँ पे आपको पूरी डिटेल मिलेगी किस प्रकार से आपको फंड मिलेगा। लेकिन यहाँ पे स्टार्टिंग पेज पे भी आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे जो ऊपर की साइड मैसेज है, only eighty percent of the amount after selling demat holding will be available to trade on the same day. मतलब कि आप जिस दिन आपका जो स्टॉक है वो बेचते हो उस दिन आपको अस्सी परसेंट जो पेमेंट होगी आपकी, अस्सी परसेंट राशि जो होगी वो आपके अकाउंट में आ जाएगी। और उसके आगे है the remaining twenty percent will be available to trade on the next day. मतलब कि आपको अस्सी परसेंट तो उसी दिन आपको पेमेंट मिल जाती है जिस दिन आप स्टॉक बेचते हो, और बीस परसेंट की जो राशि होगी वो अगले दिन आपको मिलेगी। अब आपने कोई भी स्टॉक लिया है, आपका जो प्रॉफिट है, मतलब कि आपकी पूरी जो अमाउंट है वो सौ रुपये है, आपने सेल कर दी, वो सेल करने के बाद अस्सी रुपये तो आपको उसी दिन मिल जाते हैं जिस दिन आप उस स्टॉक को बेचते हो, सेल करते हो, और जो बीस रुपये जो रहेंगे वो आपको दूसरे दिन मिलते हैं।
ये एक एग्जांपल था आपका जो प्रॉफिट जो था आपके अकाउंट में जो आने वाले पैसे हैं उनके बारे में बताया है, और इससे ज़्यादा भी होंगे क्योंकि आपका जो सेलिंग करते हो उस टाइम पे कुछ चार्ज भी लगता है, वो चार्ज भी कटेगा और चार्ज कटने के बाद जो आपकी पेमेंट रहेगी वो 80% आपकी आएगी और 20% जो होगी वो अगले दिन आएगी। इसमें जो चार्जेस कितना लगता है उसके लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो बना के दूंगा, उसमें मैं आपको पूरी डिटेल बताऊँगा कि एक स्टॉक को हम अगर बेचते हैं तो उसमें किस किस प्रकार के जो चार्जेस लगते हैं और कितना टोटल चार्ज लगता है, उसकी वीडियो मैं अलग से बनाऊंगा अगर आप चाहते हो तो। अब यहाँ पे थोड़ा लर्न मोर में चलते हैं और इसके अंदर भी काफ़ी सारी डिटेल है जो कि आपको देख लेनी चाहिए ताकि आगे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पे भी आपको ये चीज़ मिल जाती है। यहाँ पे सेलिंग डेटा दिया हुआ है। यहाँ पे 80% जो मैंने बताया था कि 80% उसी दिन आ जाती है जिस दिन आपने स्टॉक बेचा था, और उसके जैसे कि यहाँ पे डेट दी है 9 तारीख को, और 10 तारीख को जो बची हुई पेमेंट होगी 20% वो भी आ जाएगी, मतलब कि 100% आपके पास पेमेंट आ चुकी है। अब अगर आप उसे विड्रॉ करना चाहते हैं तो आप जिस दिन सेल करते हो उस दिन नहीं होगी, ना ही उसके अगले दिन होगी जिस दिन आपकी 100% पेमेंट आ जाएगी, और उसके जो अगले दिन होगी यानी 2 दिन तो वो हो जाएंगे, एक दिन में तो 80% पेमेंट आएगी, दूसरे दिन 20% आएगी और उसके अगले दिन जो है आप उस पेमेंट को विड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है 9 तारीख को 80%, ये एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे दिया गया है। 10 तारीख को 100% आपके पास टोटल अमाउंट आ जाएगा और 11 तारीख को जो है आप विड्रॉ कर सकते हैं। ऊपर की साइड जो था वो था डीमेट होल्डिंग सेल डेटा और नीचे की साइड है T one holding sale data. इसके अंदर क्या है कि जिस दिन आपने 9 तारीख को मतलब कि आपने स्टॉक बेचा और 9 तारीख को आपको पेमेंट नहीं मिलेगी, उसके अगले दिन 10 तारीख को आपकी 100% पेमेंट मिल जाएगी और 11 तारीख को आप विड्रॉ कर सकते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। एक भाई ने मुझसे पूछा, तो ये चीज़ होती है कि स्टार्टिंग में जब हम स्टॉक मार्केट में आते हैं कहीं पर भी देख लेते हैं तो वो चीज़ क्या होती है, कई सा ऐसी चीज़ें होती हैं जिनके बारे में हमें पता नहीं होता और उनकी डिटेल यहाँ पे दी जाती है जो कि हम नहीं देख पाते, क्योंकि स्टार्टिंग में ऐसी ही चीज़ हो जाती है। अगर हमारे पास कोई ऐसा स्टॉक है जिसको हमने बेचा, हम एक वो लॉस देख लेते हैं उसके अंदर कि हमारा जो इतना लॉस हो चुका है, इतनी पेमेंट नहीं आई है, तो थोड़ा सा पैनिक होकर ये चीज़ हम भूल जाते हैं कि यहाँ पे कुछ डिटेल्स भी दी हुई हैं। बाकी आपकी पेमेंट जो रहेगी, आप कोई भी स्टॉक सेल करते हो और उसकी पेमेंट ना आए, ऐसा नहीं होगा। आपकी पेमेंट जो होगी, जितनी आपकी पेमेंट बनती है उतनी पेमेंट आपकी आ जाएगी, 2 दिन लगेंगे और आपकी पेमेंट जो होगी वो आ जाएगी। अगर उसके बाद भी कोई प्रॉब्लम आती है तो या तो आप कस्टमर केयर कॉल कर सकते हैं या फिर आप जो है मुझे कमेंट कर सकते हैं, उसके बारे में भी मैं अलग से वीडियो बना सकता हूँ। और अगर आपको चार्जेस की वीडियो डालनी है कि आप चाहते हो कि एक स्टॉक पे अगर हम सेल करते हैं उस पर कितना चार्ज लगता है, उसकी वीडियो भी मैं अलग से डाल दूँगा अगर आप कमेंट करते हो तो। सो, अगर आपने डीमेट और ट्रेडिंग के लिए अकाउंट नहीं बनाया है, बनाना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है डीमेट अकाउंट upstox में चाहे आप बनाओ चाहे आप एंजल में बनाओ, दोनों का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप जो है अकाउंट बना सकते हैं। कैसे बनानी है आई बटन में मिल जाएगी। कोई भी प्रॉब्लम आती है एंजल या फिर upstox में, प्लेलिस्ट में सारी वीडियो है वो आप चेक कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।